हेलो दोस्तों, मैं Vinay Kumar आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं UPSC pariksha online classes में। दोस्तों मैं आज आपको पढ़ाने वाला हूं railway ntpc की परीक्षा 2021 के लिए संभावित प्रश्नों को। और दोस्तों वन लाइनर क्वेश्चन हम इस सीरीज़ में कंप्लीट कर रहे थे और दो चार दिन से अभी आपको वीडियो नहीं मिल पा रहा था। वीडियो ना मिलने का कारण ये था कि मेरा जो गला था वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब था और थोड़ी सी दिक्कत अभी भी लग रही है। फिलहाल अब आपको रेगुलर वीडियो मिलेंगे और जैसे कि मैंने कहा था आपको मेरे पढ़ाए हुए क्वेश्चन से आपको 60 से 70 परसेंट तक के आपको क्वेश्चन मिलेंगे। तो अभी देखिए मैंने अपनी पिछली तीन वीडियो मैंने अपलोड करी थी, उसमें से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन मिलते जुलते और सेम टू सेम क्वेश्चन भी आपको वहाँ एग्जाम में देखने को मिले थे। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज के पहले क्वेश्चन से और आज के वीडियो से भी आपको 101% क्वेश्चन मिलेंगे। और देखिएगा, क्योंकि अब ये हुआ क्या ना कि वीडियो बन नहीं पाई रेगुलर और अब मैं आपको कितने दिन बाद वीडियो दे रहा हूँ, तो आपको हो सकता है कुछ क्वेश्चन इसमें आ चुके हों, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ कि जो क्वेश्चन आएंगे आगे वो आपको ज़रूर मिलेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने क्वेश्चन को। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है, तैमूर लंग ने भारत पर आक्रमण किया था। तो देखिए तेरह सौ अट्ठानवे में आक्रमण किया था और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तेरह सौ अट्ठानवे, ठीक है। तो बाबर से पहले का समय था ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साबरमती आश्रम की स्थापना किसने की थी? तो देखिए महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम की स्थापना की गई थी और दांडी यात्रा के बाद ये की गई थी। यहाँ से एक मिलता जुलता क्वेश्चन कौन सा था? डांडी, ठीक है। तो डांडी का स्थान है ये पूछा गया था, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। नवसारी जिला था। सिक्कों पर बीणा बजाते हुए किसको देखा गया है? तो देखिए किसको दिखाया गया, तो समुद्रगुप्त को यहाँ पर बीणा बजाते हुए दिखाया गया था। नेक्स्ट पुस्तक है हमारी पुस्तक अमेजिंग अयोध्या के लेखक कौन है? तो इनका नाम है नीना राय। अमेजिंग अयोध्या के लेखक कौन है? नीना राय। तो देखिए बुक्स आपकी पूछी जा रही हैं, हालांकि बुक्स आपकी अभी तक के जो एग्जाम में पूछी गई वो प्रा, प्र, प्राचीन भारत से पूछी गई हैं, ठीक है, इनको भी याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, भारतीय रेल का मूल मंत्र क्या है? तो देखिए संरक्षा, सुरक्षा और समय पालन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः है, रेल कर्मचारी बीमा योजना कब से लागू हुई है? तो उन्नीस सौ सतहत्तर से ये योजना लागू हुई है। और अगला क्वेश्चन है हमारा, लिखा हुआ है यहाँ पर कि गति का प्रथम समीकरण क्या होता है? तो देखिए गति का प्रथम समीकरण होता है v बराबर u plus A T, ठीक है। और यहाँ पर आईएसपी का क्या तात्पर्य है? तो देखिए इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर होता है, आईएसपी का मतलब होता है internet service provider. Next question है हमारा, किस प्रकार की किरणों में पदार्थ कर्ण नहीं होता है? तो ये होता है गामा किरणों में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयोजी ऊतक की कोशिका बनी होती है? तो हिस्टामाइन की बनी होती है संयोजी ऊतक की कोशिका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Habibganj railway station Atal Bihari Vajpayee railway station है अब, ठीक है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन को अब अटल बिहारी वाजपेयी रेलवे स्टेशन कहा जाता है। UPI payment app Bharat Pay का ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? तो देखिए सलमान खान, ठीक है। तो भारत पे का पहले जो ब्रांड एम्बेसडर था वो सलमान खान था, अभी इसमें जो क्रिकेट के ग्यारह खिलाड़ी हैं इनको एम्बेसडर बना दिया गया इसका।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किसे भारत का सर्वोच्च कानून समझा जाता है? तो देखिए भारतीय संविधान को भारत का सर्वोच्च कानून समझा जाता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो देखिए जनवरी 2016 तक भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो का मुख्यालय कहाँ पर स्थित था? तो इसका मुख्यालय था आपका बंगलुरु में। कहाँ पर था? बंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों हम अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे यहाँ पर दोस्तों, लिखा है कि लेकेद्वीप सागर को और किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो देखिए लेकेद्वीप को जाना जाता है लक्षद्वीप सागर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह है दिमित्री विमित्री मेंडलीफ, ठीक है, दिमित्री मेंडलीफ ने क्या प्रतिपादित किया था? तो देखिए रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी को इन्होंने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है शोर मंदिर कहाँ पर अवस्थित है? तो देखिए महाबलीपुरम, ठीक है, महाबलीपुरम यहाँ पर एक क्वेश्चन आ गया है। और भारत के पहले उपग्रह का क्या नाम है? तो देखिए भारत के पहले उपग्रह का नाम है आर्यभट्ट। भारत में श्वेत क्रांति के जनक के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो देखिए डॉक्टर वर्गीज कुरियन, ठीक है, doctor Verghese Kurien. Question number बीस कह रहा है दोस्तों, जुलाई 1905 में किसने बंगाल विभाजन का आदेश दिया था? तो यहाँ पर नाम है इनका लॉर्ड कर्जन, ठीक है, बंगाल विभाजन के समय में क्या नाम था इनका? लॉर्ड कर्जन, जिनने बंगाल विभाजन को आदेश दिया था। इसके बाद अगर हम बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा यहाँ पर लिखा हुआ है कि किस रेलवे जोन को ब्लू चिप के नाम से जाना जाता है? तो देखिए दक्षिण पूर्व रेलवे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहली वातानुकूलित डबल डेकर ट्रेन कब और कहाँ चली है? तो देखिए एक अक्टूबर 2011 को चली थी ये, हावड़ा और धनबाद के बीच में। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन के लिए कौन सा एंजाइम आवश्यक है? तो देखिए डीएनए और पॉलीमरेज ये है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, एमसीए का पूरा नाम क्या है? तो देखिए master of computer application MCA का पूरा नाम होता है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, पृथ्वी दिवस, ठीक है, ये क्वेश्चन हमारा देखिए आया हुआ है, ठीक है, आ चुका क्वेश्चन, हालांकि नोट्स मेरे पहले के हैं, अभी तो मैं अब क्या कर सकता हूँ। पृथ्वी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो देखिए बाईस अप्रैल को मनाया जाता है, ये क्वेश्चन आ चुका है आपका एग्जाम में, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो देखिए क्वेश्चन लिखा है पीवी सिंधु कौन है, ठीक है, तो ये देखिए आने की संभावना है, पीवी सिंधु कौन है? बैडमिंटन की खिलाड़ी हैं ये। केवलिन एंड हॉब्स नामक कॉमिक स्ट्रिप की रचना किसने की थी? तो देखिए बिल वॉटसन के द्वारा ही की गई थी। संपूर्ण आवेश ऋणात्मक के लिए पूछा गया इसने, संपूर्ण आवेश जब ऋणात्मक होता है के साथ एक उपपरमाण्विक कण कौन सा होता है? तो देखिए इलेक्ट्रॉन होता है। उन्नीस सौ बहत्तर में शिमला समझौता भारत और पाक के बीच में कहाँ पर हस्ताक्षरित हुआ था? तो ये हुआ था आपका बार्नेज कोर्ट में। कहाँ पर हुआ है? बार्नेज कोर्ट में ये समझौता हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या है? तो देखिए धर्मनिरपेक्षता का अर्थ होता है धर्म को मानने और पूजा करने की स्वतंत्रता पूर्ण रूप से होना।
इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसरो का वाणिज्यिक मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए बंगलुरु में ये इसरो का वाणिज्यिक मुख्यालय स्थित है। इसके बाद अगर हम बात करें तो लिखा है कि गंगा कार्य योजना का लक्ष्य है, तो देखिए गंगा नदी में प्रदूषण को कम करना। गांधी इरविन समझौता किस वर्ष हुआ था? तो देखिए 1931 को हुआ था। हवा में लगभग कितना प्रतिशत नाइट्रोजन होता है? तो देखिए 78% क्या होता है, हवा में नाइट्रोजन होता है। एस्ट्रोस्टेट्स क्या है? भारत का प्रथम दूर संवेदी उपग्रह, ठीक है, ठीक है, एस्ट्रोइड्स क्या है? भारत का प्रथम दूर संवेदी उपग्रह है ये। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन होता है। तो देखिए चार वर्ष में क्या होता है, राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन होता है, इसको याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है ये भी। भारत छोड़ो आंदोलन कब हुआ था? तो देखिए 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन शुरू किया गया था, 1942 में। इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर क्या रहा है, catch me if you can, ये आपकी बुक का नाम है catch me if you can. Book के लेखक कौन है? तो देखिए संतोष पाठक इस बुक के लेखक हैं। आईपीएल 2020 का आयोजक कहाँ पर हुआ था? तो देखिए यूएई में हुआ है और ये क्वेश्चन मेरा आ चुका है आपके एग्जाम में, ठीक है, रिपीट हो चुका है। आईपीएल 2020 का प्रायोजक कौन था? तो देखिए ड्रीम इलेवन था और इसका भी क्वेश्चन रिलेटेड आया हुआ है एग्जाम में। विश्व का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन कौन सा है? तो देखिए लिवरपूल है। बयालीसवां क्वेश्चन है, रेलवे बजट का अनुमोदन कौन करता है? तो देखिए संसद इसका अनुमोदन करती है। मेंडल द्वारा अपने प्रयोगों के लिए चुना गया पौधा का क्या नाम था? देखिए पाइसम सटाइवम इसका नाम था। सीडीएमए से अभिप्राय क्या होता है? Code division multiple access. Charles Correa कौन था? तो देखिए एक प्रसिद्ध वास्तुशिल्पी था, चार्ल्स कोरिया एक प्रसिद्ध वास्तुशिल्पी था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके बाद हम बात करें, लिखा हुआ यहाँ पर विक्टोरिया मेमोरियल मॉन्यूमेंट किस रूप में कार्य करता है? तो देखिए एक संग्रहालय के रूप में काम करता है। भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में इसकी शुरुआत की गई थी। पैरासीटामोल क्या होता है? तो पैरासीटामोल दवा जो होती है ये एक दर्द निवारक और एक ज्वरनाशक का काम करती है, ठीक है। और ये उनचासवां क्वेश्चन यहाँ लिखा ही नहीं है, ठीक है, इसे हटा देने एक मिनट, ठीक है। पचासवां क्वेश्चन क्या रहा है कि असहयोग आंदोलन कब हुआ? तो देखिए 1922 में असहयोग आंदोलन हुआ था। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, भारत में सर्वप्रथम स्थापित बैंक का नाम था bank of Hindustan. Question number बावन है, एचआईवी टेस्ट के लिए क्या होता है? तो देखिए एलिसा टेस्ट होता है एचआईवी टेस्ट के लिए। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, मनुष्य के नाखून बने होते हैं। तो देखिए कैरोटिन के बने होते हैं मनुष्य के नाखून। क्वेश्चन नंबर चौवन है, वायु गुणवत्ता का सूचकांक होता है। तो देखिए एक संख्या, ठीक है, वायु गुणवत्ता का एक सूचकांक क्या है? एक संख्या इसकी क्या होती है, सूचकांक होती है। इसका नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है दोस्तों, एक निश्चित तारीख पर निर्गत चेक कितने माह तक वैध बना रहता है? तो देखिए तीन माह तक क्या होता है, ये चेक वैध रूप से काम करता रहता है। प्रथम ओलंपिक खेलों का आयोजन हुआ था, तो देखिए ग्रीस में हुआ था। पहली बार जो ओलंपिक खेल खेले गए थे ग्रीस में खेले गए थे। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन किससे संबंधित है? तो देखिए समुद्री प्रदूषण से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन है, स्वतंत्र भारत का पहला गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन था? तो देखिए मोरारजी देसाई। कश्मीर की पूर्वी सीमा रेखा होती है, तो देखिए लद्दाख में है कश्मीर की पूर्वी सीमा रेखा। क्वेश्चन नंबर साठ है, क्रिकेट विश्व कप 2027 का आयोजन कहाँ पर होगा? तो देखिए दक्षिण अफ्रीका में आयोजन होगा 2027 का। ठीक है, इसको याद कर लीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर हमारे जो साठ क्वेश्चन थे आज इस वीडियो में कंप्लीट होते हैं और कल मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चंस कराऊंगा और आज इस वीडियो में यहीं पर रोकते हैं। कल मिलते हैं आपको नए क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए इस वीडियो को यहीं पर रोकेंगे। ठीक है, और अब अगली बार मैं आपको हंड्रेड क्वेश्चंस कंप्लीट कराऊंगा। ठीक है, इसे यहीं पर रोकते हैं, मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।